स्वागत है दोस्तों चत्तीसगर न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है महिलाओं का अशलील फोटो एडिट कर वाटसेप पर करता था वायरल, पुलिस ने इस तरकीब से किया गिरफतार जांजगीर चांपा की बलोदर पुलिस ने महिला का अशलील फोटो एडिट कर वाटसेप में वाइरल करने वाले आरोपी को गिरफतार किया है और उसे न्याइक रिमान पर जेल भेज दिया है जिले में स्त्री अशिष्ट रूपन प्रतिशेद एक्ट के तहत कार्रवाई की है जो जांजगीर चांपा जिले में पहली कार्रवाई है उलेकनी यह है कि पीरित महिला ने बलौद थाने में रिपोर्ट दर्ज कराया था कि अविनाश राथोर ने पीरिता की फोटो वीडियो को आपत्ति जनक एवं अशलील तरीके से एडिट किया है और फोटो वीडियो को वाट्सेप में अशलील एवं आपत्ति जनक शब्दों को लिखकर वाईरल कर दिया है साथ ही साथ आरोपी ने अपने वाटेप्स की डीपी में पीरिता की अशलील फोटो को लगाया है रिपोर्ट पर पुलिस ने आरोपी के खिलाफ आईपीसी की धारा 292, 509, ख, सूचना प्रोधोगी की अधिनियम की धारा सरसट, सरसट और स्त्री अशिष्ट रूपन प्रतिशेद अधिनियम 1986 की धारा 6 के तहट जुर्म दर्च किया था और जाच में जुटी हुई थी जिसके बाद पुलिस ने खिसोरा गाव के रहने वाले आरोपी अविनाश राठोर को गिरफतार किया है और उसे न्याएग विमान पर जेल भेज दिया है आपको बता दे कि जानजगीर चामपा जिले में स्त्री अशिष्ट रूपन प्रतिशेद अधिनियम 1986 की तहट जुर्म दर्च पहली बार हुआ है